Hey guys welcome back my YouTube channel lovely garden. कैसे हैं आप? I hope अच्छे होंगे। वीडियो की शुरुआत इस Hibiscus plant से। गाइस आज मैं बताने वाली हूँ कि आप अपने Hibiscus plant से mealybug को कैसे हटा सकते हैं, वो भी बिना एक रुपये खर्च किए। आपको कुछ भी नहीं करना है, बस थोड़ी सी केयर टिप्स आपको करनी है, जो कि बहुत ही ज़्यादा आसान है और जिसमें कि आपको कोई कुछ अलग से कुछ करना नहीं होगा। तो गाइस देखिए मेरा ये Hibiscus plant, इस पर आपको एक भी mealybug नहीं दिख, दिखेगा। प्लस इस पर कलियाँ भी आ रही हैं कंटिन्यू। हरे भरे मेरे प्लांट है। पहले आप मेरे पूरे प्लांट को आप देख लीजिए ताकि आपको विश्वास हो जाए कि वो सिंपल सी टिप्स कितनी फ़ायदेमंद है। ये देखिए पूरी की पूरी, देखिए इतनी जो भी इसकी ब्रांच है कितनी खूबसूरत है। इस पर जो कलियाँ लगी हुई हैं ठीक ठाक है, क्योंकि mealybug जब लग लग जाता है तो कलियाँ पीली हो जाती हैं और प्लांट की जो प्लांट का ये वाला हिस्सा होता है इसी पे mealybug का अटैक सबसे ज़्यादा होता है और ये प्लांट की ग्रोइंग पॉइंट होता है, ग्रोथ यहाँ से होती है, तो यही रुक जाता है, प्लांट की ग्रोथ भी नहीं होती है, पत्ते पीले पड़ के गिर जाते हैं। और आप पूरे के पूरे प्लांट को देख सकते हैं, कुछ भी इसका एक भी पत्ता पीला नहीं है और ये बहुत ही अच्छे सर्वाइव कर रहा है। और इसमें फ्लावरिंग भी काफ़ी अच्छी होती है, बड़े बड़े साइज के फूल आते हैं, सिंगल पेटल का है ये, पर काफ़ी हेल्दी सा मेरा ये प्लांट है। तो बस आपको करना ये है कि जो मैं टिप्स बता रही हूँ वो गमले में लगे हुए प्लांट के लिए है कि आप अपने गमले के प्लांट को उठाकर ऐसी जगह पे रखिए जहाँ पे उसे तेज़ धूप न लगे, क्योंकि mealybug अक्सर उसी Hibiscus Hibiscus plant पे अटैक ज़्यादा करता है जो कि फुल सनलाइट में रखे होते हैं। उनके ऊपर ग्रीन नेट भी नहीं होता है, कुछ भी नहीं होता है, या फिर ऐसे प्लांट जो कि ज़मीन पे लगे हुए हैं और उन्हें पूरे दिन की धूप मिलती रहती है, ऐसे प्लांट पे mealybug का अटैक बहुत ही ज़्यादा होता है। तो आपको सिंपल सा करना कुछ भी नहीं है, आप अपने गमले को उठाइए और दीवार जिस तरीके से ये देखिए आपके टेरेस का जो सीढ़ी है, दीवार का हिस्सा, उसे सटाकर अपने प्लांट को रख दीजिए। उससे फ़ायदा ये होगा कि आपके प्लांट को दिन की एक या दो टाइम की धूप मिलेगी, बाकी टाइम की धूप से ये बचा रहेगा। और इस ये देखिए इस पे इस टाइम छाँव है, तो इसके ऊपर 10-11 बजे के बाद धूप आनी बंद हो जाती है, इसलिए मेरा ये प्लांट हेल्दी भी है, अच्छे से फ्लावरिंग भी कर रहा है और इस पे mealybug का अटैक नहीं हुआ है। तो मैंने इस बात को नोटिस किया और मैंने आपसे ये शेयर कर दिया। हालांकि ये जो मेरा प्लांट है ये जहाँ पे था वहाँ पे फुल सनलाइट में था, लेकिन मैंने वहाँ से इसको हटा दिया, इसका जगह चेंज कर दिया, क्योंकि मुझे पता है कि हर प्लांट को धूप तो अच्छी लगती है पर इतनी ज़्यादा धूप अच्छी नहीं लगती है कि वो अच्छे से ग्रोथ ही ना कर पाए, उस पर बहुत सारे डिजीज़ अटैक कर दें। तो ये देखिए पूरे मेरे प्लांट का व्यू है, आप देख लीजिए। बस आपको यही सिंपल सी ट्रिक्स अपनानी है, तो ये बहुत ही काम की चीज़ है। आप ज़रूर से इसको एक बार ट्राई करिए और अपने जो भी आपका एक्सपीरियंस हो मेरे साथ कमेंट में ज़रूर लिख भेजिए। Bye, happy nice day.